महावाक्य, मीठे बच्चे, देही अभिमानी बाप तुम्हें देही अभिमानी भाव का पाठ पढ़ाते हैं। तुम्हारा पुरुषार्थ है देह अभिमान को छोड़ना। प्रश्न, देह अभिमानी बनने से कौन सी पहली बीमारी उत्पन्न होती है? उत्तर, नाम रूप की। यह बीमारी ही विकारी बना देती है। इसलिए बाप कहते हैं आत्माभिमानी रहने का प्रैक्टिस करो। इस शरीर से तुम्हारा लगाव नहीं होना चाहिए। देह के लगाव को छोड़ एक बाप को याद करो तो पावन बन जाएंगे। बाप तुम्हें जीवन बंध से जीवन मुक्त बनने की युक्ति बताते हैं। यही पढ़ाई है। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला पॉइंट, अपनी जांच करनी है कि हमारे में कोई अवगुण तो नहीं है। कहाँ तक हमारी याद बाप तक पहुंचती है। हमारा स्वभाव दैवी स्वभाव है। वृत्ति और तरफ वृत्ति और तरफ भटकती तो नहीं है। दूसरा पॉइंट, ऐसा लवली बनना है जो बाप को कशिश होती रहे। सबको सुख देना है। प्यार से बाप को याद करना है। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला पॉइंट, सतोप्रधान बनने के लिए सिवाय बाप के और किसी को भी याद नहीं करना है। देही अभिमानी बनने की प्रैक्टिस करनी है। दूसरा पॉइंट, सबसे क्षीरखंड होकर रहना है। इस अंतिम जन्म में विकारों पर विजय प्राप्त कर जगत जीत बनना है।